कि प्रवुट नागरी कि हमारे पास में आते हैं और उनको जो मांसिक बिमारी होती है तो इनका इलाज करना जड़ा कठिन हो जाता है क्यों ऐसा होता है उनका इलाज कैसे करना चाहिए उनके बारे में आपको आज ये वीडियो बताने वाला हूं ताहिए हमारे चैनल में आपका स्वागत है मेरा नामें डॉक्टर दीपक करेकर में मनोविकार सेट्स्रोग सम्मोध था विसनमुक्ति तग्य हूं महराष्ट में अकवला नागपूर पुने मॉंबे यहां हमारे होस्पिटल है यहां मनोविकार्द था है विसनमुका इप्चार करते हैं हमारे बास में जब लोग आते हैं करीपरी 50-60 साल के बाद के जब लोग आते हैं तो होता कि उनकों को ऐसे एक तो कानों में सुने कम आता है ऐसा होत कुछ आवा सुना ही आती है ऐसा लगता कि कोई आया है कोई जा रहा है कुछ लोग अपने बारे में बात कर रहे हैं को सुना ही नहीं आता तो लोग अपने बारे में बात कर रहे हैं और फिर नहीं नहीं आती और फिर लगता कि लोग हमको निगलेक भी करते हैं काम के भी हम के साथ में कम से कम side reaction हो या side effect हो समझवा हम ऐसी दवा देते हैं कि जो दबाई का side effect ज्यादा है तो फिर इनकी बिमारी ज्यादा हो जाती है अभी एक मेरे पास में एक elderly person आया था प्रोड उनकी उमर करें को सतर साल की थी तीन चार डॉक्टर लोगों के पास में घुम भिर के मेरे पास में आया मांसीक बिमारी का इलाज चालू है उनको यही सब symptom लक्षेंड है नीन नहीं कोई आया ऐसा लगता है कोई अपने से बात कर रहा है और वो उनको बिमार थे उनको साथ आठ दीन में कम से कम तीन चार जगह उनको घुमा लिया मेरे पास में आया तो उनको मैंने देखा कि उनको दवाई तो बराबर चल रही थी मगर जो दवाई दे रहे थे उसका side effect था मैंने किया क्या कि उनको ऐसी दवाई चुणी भीख़ रही कि जो दवाई का side effect कम से कम है अब सब कंसे कम है तो फिर आप lotta time भी लगटा है action करने की लिए तो फिर वह दो जब मेन उनको दिया वाजके पहले हम अब यह hace sow portfolio कर दिया तो ये नई दवाई जो मैने दिया इसे उनको तीन दिन में आराम हो गया सिर्फ तीन दिन में पहरा कहने का मतलब यह कि जो प्राउट नागरिक रहेते हैं ग्राउची को पैसेटा साल के बाद में इपको बीमारी होती है तो इनको कम प्रमाण में दवा देना जूर रहता है और रिलेटिक उसने अपने मन से दवा देने की नहीं क्या है सोता नहीं है नीन की मतलब दूब दवाई खिला देते हैं उसमें ज्यादा आ जाती है सेकंड वो कन्फीजन में जाते हूं उसमें अपन कहा है तो डॉक्टर जैसे प्रिस्काइब करते हैं वैसके दवा दो और डॉक्टर लोको ने एक ख्याल में रखना चीए कि जब दवाई देते हैं तो जिसको कम से कम साइ इफेक्ट आते हैं एल्डर लोगों तो ऐसी दवाई हमको चुन्नी पड़ेंगी कि जिसमें ट्राइक्जी फेनिडिल करके जो केमिकल है जो इन कॉंबिनेशन देते हो दिनाने चाहिए तो इस तरह से वह जो मैं बता रहा हूं जो देखती मेरे पास में लाये थे वह करिए और इक चार-पास दिन ने तो पूरा अच्छे हो गए सिर्फ मैंने किया कि जो दवाई चले थे बंद कर दिया नवी दवाई दिया उनको शान नीन लग गई और वह अच्छे हो गए तो काफी सारे अभी क्या हो रहा है कि उम्र बढ़ते जा रही है आईश्यमान बढ़ता कारोज हो सकता है या डिमेंश्या अलगएलव प्रकार या उसमें का को हो सकता है या फिर मांसीख वीमारें भी होती रहती है डिप्रेशन बहुत कौमन ही होते रहता है क्कुट रिप्रेंट की जर्रत है वह पराबर केर दिभई रहते है तो उनका जीवन जो है उत्छा हो जाएंगा पीसफुली हो जीवन जीएंगे और बाकी लोगों को भी तकलीब ने होगी तो स्पेशली रिलेटिव को मुझे ये बोलना है कि उन्होंने डॉक्टर जैसे प्रिसकाइब करते वैसी दवाद दो और उनको ठीक तरह से उनका नर्सिंग करो केर करो ताकि वह यह हमारी वीडियो सब्सक्राइब करो ताकि हमको ऐसा लगेंगा कि नहीं आपको अच्छा लग रहा है क्योंकि लाइक भी देना बहुत जरूरी है उससे हमको प्रेणा मिलते वीडियो तयार करने के लिए बेल का आइकॉन जो आता है उसके उपर आप क्लिक करते होना तो आपको नोटिफिकेशन सबसे पहली बार मेरे आ जाएंगे वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धिन्यवाद थैंक यू बेरी मुच